उत्रपरदेश की आगरा में अंतराश्चे महिला दिवस पर तहसिल एत्मादपूर में एक सभा कायोजन किया गया जिसमें तहसिल एत्मादपूर के तमाम विभागों के सभी अधिकारी मौजुद रहे खंदोली वो एत्मादपूर ब्लॉक की आंगन वाड़ी कारे कत्री सामिल हुई वो अन्य छेत्रों से भी महिलाएं आई थी सभी महिलाओं ने अपने विचार वेक्ट किये हैं पुलिस अधिकारी अतुल सोनकर दवारा महिला सुरक्षा सो नंबर डाइल वो 1090 की महिला सहायता केंदर की जानकरी भी दी गई कई महिलाओं दवारा अपनी समस्याओं को भी बताया गया और अधिकारी ने सहायता का स्वाशन भी दिया वहीं सभी महिलाओं को संबोधित करते हुए उपजला दिकारी अत्मादपूर्ज रजनिश मिश्रा ने कहा है कि जहां महिलाओं की पूजा होती है वहां स्यों भगवान निवास करते हैं जिस देश में महिलाओं को बराबर सम्मान वधिकार देने की बात की जाती है उस देश की तरक्की को कोई नहीं रोक सकता है कारेक्रम का संचालन नायाब तहसिलदार गजिंदरपाल सिंग ने किया इसी के साथ तहसिलदार एत्मादपूर ने भी महिला उत्थान की कई बातों पर अपने विचार वेक्त किये हैं दस नब्बे हैं और आपका ट्विटर है और इसके अलावा यूपी हंड्रेड है इन सब जो अधिकार हैं महिलाओं के लिए चलाई गई यह सुविदाएं हैं उनका प्रयोग वो किस तरीगे से करें अपनी आत्मरक्षा के लिए यह सब मीटिंग के अंतरगत बताया गया है और इसमें सभी महिलाओं ने अपने अपने जो उनको समस्याएं थी उनसे अवगत कराया सीओ साफ थे उपजुलादिकारी महोदे थे बाकि जो हमारे जितने भी है यहां पर उपस्तित व्यक्ति थे उन सबने उनका सायोग किया उनकी बात को सुना समझा और उनकी जैसा कि आप सभी लोग है आज 8 मार्च है अंतरास्टी महिला दिवस होता है अंतरास्टी महिला दिवस के उकलक्ष में आज तैसील इतमातपूर के शभागार में एक बिचार संभोस्टी आयोजित की गई ती जिसमें मेरे साथ सीओ इतमातपूर तैसिलदार साहब, नाइ कुछ हेल्थ सेक्टर से थी, कुछ अन्य सेक्टर से आयी थी, सभी ने अपने भी चारवेक्ट किये, उसमें सरप्रता महिलाओं के द्वार अपने अधिकारों को रखा गया, फिर हम लोगों के द्वारा उनके अधिकारों से संबंदे जो भी बिदिक प्राउधान थे, उस इन चीजों के बारे में इन चीजों के बारे में इन चीजों के बारे मी बताया गया और इन से कहा गया कि इस चीज को यह बेजी सक यूट्स करें, उनके रिस्पांस के बीजें बताया गया कि इनका क्विक रिस्पांस होता है उत्तरपर्देश से सुमेंदु सेंगी रिपोर्ट